नमस्ते एवरीवन, Monica Astrology में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम चर्चा करेंगे Meen lagna की। देखिए, Meen lagna वालों के लिए ये जो दिसंबर का महीना है किस प्रकार की स्थितियां लेकर आ रहा है और हमें किन चीज़ों का ध्यान रखना है, ये मैं आपको पूर्ण रूप से बताऊंगी। देखिए, Meen lagna और लग्न का स्वामी जुपिटर होकर आपके ट्वेल्थ हाउस से भ्रमण कर रहा है। देखिए, लग्नेश जब भी ट्वेल्थ हाउस में जा, जाता है तो वो काफ़ी चिंताजनक स्थिति क्रिएट करता है। देखिए, पहले से स्थिति बेहतर ज़रूर है, मगर पूर्ण रूप से आप परिस्थितियों से निकल नहीं पाए हैं। एक चीज़ ज़रूर कहूँगी, चिंता हमेशा बनी रहेगी, ये एक बनी हुई बात है। चिंता हो, खर्च को लेकर कुछ चिंता हो सकती है। काम के अंदर ऐसा है कि कोई भी जॉब के लिए जा रहे हैं, कोई नया काम शुरू करने के लिए जा रहे हैं, शुरुआती दौर में थोड़े से कॉम्प्रोमाइजिंग पोजीशन हो सकती है। कॉम्प्रोमाइजेस करके अगर आप जो भी परिस्थिति आपके सामने आती जाती है उसको आप एक्सेप्ट करें और कुछ खर्च हैं उनसे परेशान मत होइए, ये चीज़ बनी रहेगी। पूरे ही महीने आपके खर्च तो बने रहेंगे, उसको लेकर काफ़ी चिंता में भी आप रहेंगे। मगर मैं ये कहूँगी कि ज़्यादा टेंशन लेना आपके लिए योग्य नहीं है। आप शांति से कार्य कीजिए, आपके कार्य में मजबूती अब आना शुरू हुआ है और परिवर्तन, आपके स्थान परिवर्तन का एक योग बन रहा है। तो जब भी लग्न का स्वामी ट्वेल्थ में जाता है तो स्थान परिवर्तन होता है। तो इस प्रकार की कोई भी स्थिति है तो उसे स्वीकार किया जा सकता है। अगर कुछ कॉम्प्रोमाइजेस कर कर भी आपको कोई अच्छी पोजीशन मिलती है तो उसे भी स्वीकार कर सकते हैं। जैसे जैसे परिस्थितियां आगे बढ़ती चली जाए, अगर आप उस परिस्थिति को एक्सेप्ट करते चले जाएंगे तो आपको बहुत बेहतर रिजल्ट्स प्राप्त होंगे। सेकंड हाउस का अधिपति मंगल होकर केतु के साथ नवम भाव में, देखिए वाणी बहुत संभल के यूज कीजिएगा। घर परिवार के अंदर, आपके कुटुंब में कोई भी सदस्य के साथ आपको गलत शब्दों का प्रयोग नहीं करना है। कुछ अग्रेशन में आके एकदम उतावलेपन में आप कुछ बोल जाएंगे तो कुटुंब में कुछ ऐसी स्थिति क्रिएट हो सकती है जो आपको डिस्प्यूटेड पोजीशन या आपका विरोध, आपके कार्य में अवरोध, इस प्रकार की स्थितियां क्रिएट होती है। तो इसका आपको ध्यान रखना है। वाणी मधुर रखिएगा, ये आपके पूरे ही महीने का मेन पॉइंट है। वाणी को जितना आप संयम में रखेंगे, जितना कंट्रोल में रखेंगे, तो आपके हर कार्य में आपको बहुत बेहतरी होगी। देखिए, ये एक तरह से पोजीशन मजबूत है, फाइनेंशियली आपको धीरे धीरे प्रोग्रेसिव समय है, आपके इनकम में बढ़ोतरी होगी, आपके भाग्य का सपोर्ट भी आपको प्राप्त होगा, मगर वाणी को संभल के यूज़ कीजिएगा, स्पेशली आपके घर के अंदर, आपके कुटुंब के अंदर, आपके फैमिली मैटर्स के अंदर।
थर्ड हाउस में राहु बहुत अच्छा कार्य करता है। देखिए, थर्ड हाउस का स्वामी खुद आपके लाभ स्थान में है, तो आपको लाभ काफ़ी बने हुए हैं। कुछ परिवर्तन है उसे स्वीकार करते जाइए। परिवर्तन को स्वीकार नहीं करेंगे आप, कोई नई अपॉर्चुनिटी आती है स्वीकार कीजिए और आगे बढ़िए तो आपको बहुत अच्छा है। स्पेशली आप अगर कोई इंटरव्यू के लिए जाते हैं या कोई बिजनेस अपॉर्चुनिटी है उसे स्वीकार कर सकते हैं। जैसे ही आप चीज़ों को स्वीकार करना शुरू करेंगे तो ऑटोमेटिक आपकी प्रगति होना शुरू होगा। जब तक एक असमंजस की स्थिति या इनडिसिसिव, आप डिसीजन नहीं लेंगे या डिसीजन को जितना डिले करते जाएंगे आपको प्रॉब्लम में से आप बाहर नहीं निकल पाएंगे। तो जैसे सिचुएशन आती है उससे डील करते जाइए, उसमें आगे बढ़ते जाइए और परिस्थितियां बेहतर होती चली जाएंगी। <clears throat> फोर्थ हाउस, उस पर जुपिटर की पूर्ण दृष्टि, फोर्थ हाउस का लॉर्ड आपके टेंथ हाउस में है तो उसकी भी दृष्टि आपके फोर्थ हाउस पर है। मंगल की भी अष्टम दृष्टि आपके फोर्थ हाउस पर है। देखिए, सुख एक तरह से बना हुआ है, आप काफ़ी एक तरह से खुश तो रहेंगे, आपके घर के अंदर एक एटमॉस्फेयर काफ़ी अच्छा रहेगा, कुछ अच्छे इवेंट्स भी हो सकते हैं। प्लस गुरु की दृष्टि के कारण घर परिवार, आपका जो घर का माहौल रहेगा उसमें एक स्टेबिलिटी रहेगी, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, काफ़ी मजबूती है। आपको सुख की अनुभूति, इवन प्रॉपर्टी से संबंधित कोई भी कार्य है उसमें आप अच्छा कर सकते हैं। इवन आप कोई आ, कहते हैं कमीशन संबंधित कोई कार्य करते हैं प्रॉपर्टी का, उसमें भी काफ़ी अच्छा है। और एक तरह से मैं कहूँगी कि जो चौथा घर है उस पर काफ़ी अच्छी दृष्टियाँ पड़ रही है, तो काफ़ी आपके आ, कहते हैं ना कि प्रॉपर्टी का सुख आपको बहुत अच्छा प्राप्त हो रहा है और उसमें एक अच्छी फीलिंग जो कहते हैं सुख की अनुभूति, वो आप ज़रूर करेंगे। हाँ, दूसरी चीज़ों को लेकर आपको चिंता ज़रूर बनी रहेगी, मगर आ, एक तरह से आपके कहते हैं ना कि सुख भाव काफ़ी अच्छा दिखा रहा है, तो एक बैलेंसिंग पोजीशन होगी, क्योंकि आ, कहते हैं ना नेगेटिविटी और पॉजिटिविटी भी उतनी अच्छी तरह से बनी हुई है, तो एक बैलेंस्ड पोजीशन बना के आपको चलना है। आ, पंचम भाव के ऊपर शुक्र शनि की पूर्ण दृष्टि है। एक तरह से देखा जाए तो इस प्रकार की स्थिति में मैंने देखा है कि बहुत शॉर्ट टर्म गेन्स लेने की कोशिश आप ज़्यादा मत कीजिए। हो सके वहाँ तक अगर आप शेयर मार्केट्स के अंदर इन्वेस्टमेंट्स करते हैं, आपको लाभ बने हुए हैं, मगर लॉन्ग टर्म प्लानिंग, क्योंकि शनि जब भी देखता है तो वो काफ़ी लंबी कहते हैं ना, एक लॉन्ग टर्म प्लानिंग करके अगर फाइनेंशियली आप आगे बढ़ते हैं तो कर सकते हैं। शॉर्ट टर्म गेन्स की तरफ अभी आगे न बढ़ा जाए तो बेहतर है। एक तरह से देखिए, बच्चों के साथ कुछ वाद विवाद की संभावनाएं हो सकती हैं, बच्चों के खर्चों के कारण भी आप परेशान हो सकते हैं। अगर कोई भी फील्ड आप सिलेक्ट करना चाहते हैं, स्टूडेंट हैं, तो मैं कहूँगी कि आईटी प्रोफेशन बहुत अच्छा रहेगा। प्लस एक बहुत अच्छा प्रोफेशन आपको ये कह सकती हूँ कि कोई भी आर्किटेक्चरल संबंधित, इंटीरियर डिज़ाइनिंग संबंधित कोई भी प्रकार का ऐसा कोई कार्य है, उसमें अगर स्टूडेंट इन्वॉल्व हैं तो बहुत अच्छी पोजीशन है आपके लिए, बहुत प्रगतिशील समय है। <clears throat> देखिए, सिक्स्थ हाउस का अधिपति सूर्य होकर पहले नवम भाव में रहेगा, उसके बाद वो आपके टेंथ हाउस में चला जाएगा। ये एक ऐसी स्थिति है कि शुरुआती दौर में आपको कुछ कह सकते हैं कि आपका विरोध, आपको पंद्रह दिन शुरुआत के आपका कुछ चीज़ों में आपके विरोध होगा, आपके प्रतिद्वंदी आपको परेशान कर सकते हैं, मगर आपको कोई डरने वाली बात नहीं है। मानसिक तनाव रहेगा प्रतिद्वंदियों के कारण, इवन आपके घर परिवार के अंदर भी इस प्रकार की स्थिति हो सकती है, मगर बहुत स्थायी और स्थिरता से काम कीजिए। पंद्रह तारीख के बाद सूर्य बुध की युति है, वो बिजनेस के अंदर कार्य में आपको और भी मजबूती प्रदान कर रही है, तो ऐसी चिंता वाली कोई बात नहीं है। हाँ, अगर आपको आ, एक चीज़ मैं जो कहूँगी कि आपको अगर बोन संबंधित कोई समस्या है तो उसमें आपको, और ब्लड प्रेशर संबंधित कोई समस्या है तो उसे बिल्कुल भी लाइटली नहीं लेना है, उसको आप प्रॉपरली हैंडल कीजिएगा। जो भी आपको, वैसे तो गुरु की पूर्ण दृष्टि बनी हुई है तो कोई ऐसा बड़ा हेल्थ इशू मुझे नहीं दिख रहा है, मगर फिर भी ऐसी कोई समस्या है तो उसमें आप चेकअप्स करवा सकते हैं। एक चीज़ मैं कहूँगी, गुरु की दृष्टि जो आपके सिक्स्थ हाउस पर पड़ रही है, ये एक तरह से दुश्मन आप पर हावी नहीं हो पाएंगे, मगर डिस्टर्ब ज़रूर करेंगे। मानसिक रूप से आप छोटी-छोटी चीज़ों से काफ़ी परेशान होंगे, मगर देखिए चिंता की वृत्ति, लग्न का स्वामी ट्वेल्थ में आता है तो इंसान को व्यर्थ की चिंताओं में डालता है, तो हो सके वहाँ तक वाणी पर संयम रखिए और स्टेबिलिटी के साथ अगर आगे बढ़ेंगे तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है। देखिए, सेवेंथ हाउस का अधिपति बुध होकर आपके टेंथ हाउस में बिजनेस के अंदर पंद्रह तारीख के बाद एक्सेलेंट पोजीशन है। आप कोई भी नया कार्य करना चाहते हैं कर सकते हैं, और स्पेशली बिजनेस के अंदर आपको मैं ये कहूँगी एकदम से बहुत किसी पर भरोसा भी किया नहीं जा सकता, और पार्टनरशिप के अंदर थोड़ी इंस्टेबिलिटी शुरुआत में आ सकती है, तो बहुत शांति बनाइए रखिएगा। अगर कोई ऐसी समस्या है तो पीसफुली आप हैंडल कीजिए, अग्रेसिव मत होइएगा। और ये एक समय ऐसा है कि खुद लग्न का स्वामी अभी काफ़ी मजबूत पोजीशन में नहीं है, चार महीने ट्वेल्थ हाउस में रहेगा, तो अभी किसी के साथ ज़्यादा डिस्प्यूट करने वाला समय नहीं है। मैं ये कहूँगी शांति से कार्य कीजिए, पहले से परिस्थिति बेहतर है, मगर अभी किसी से डिस्प्यूट करने वाली पोजीशन में आप खुद को मत लेकर आइएगा। और बाकी प्रोग्रेसिव समय है, अगर अपॉर्चुनिटीज़ को स्वीकार करेंगे, आगे बढ़ते चले जाएंगे तो बिजनेस में काफ़ी अच्छे योग हैं। अगर स्वयं का खुद का व्यापार अगर मजबूत किया जाए और पार्टनरशिप को बने वहाँ तक अवॉइड किया जाए तो अच्छा है। और मैरिड लाइफ के अंदर भी पहले से काफ़ी स्टेबल समय है, तो बस शुरुआती दौर में थोड़ा सा अग्रेसिव मत होइएगा, बाद में धीरे धीरे महीना जैसे ही आगे बढ़ता चला जाएगा आपके घर में काफ़ी एक अच्छा वातावरण क्रिएट होगा। आ, मैं यही कहूँगी कि एट्थ हाउस का अधिपति शुक्र होकर लाभ स्थान में बना हुआ है, शनि के साथ क्रिएटिविटी आगे बढ़ रही है, फैशन संबंधित कोई भी कार्य करते हैं, इंटीरियर संबंधित कोई भी कार्य करते हैं, आर्किटेक्चर या फूड बिजनेस के अंदर हैं, रिसर्च का कोई कार्य करते हैं, उसमें कुछ आप कह सकते हैं कोई भी इस प्रकार का आपको लाभ जो अचानक से प्राप्त होता है, ये सारी ही योग आपके बने हुए हैं। तो एक तरह से बेटरमेंट निकल कर आ रहा है, इसमें कोई डरने वाली बात नहीं है। और नाइन्थ हाउस में मंगल केतु और सूर्य की युति साथ में होगी, उसके बाद मंगल केतु अकेले भ्रमण करेंगे। ये विदेश के अंदर जाकर IT की स्टडी करना आपके लिए बहुत अच्छा है। विदेश का कोई भी कार्य है, क्योंकि लग्न का स्वामी ट्वेल्थ में है, विदेश से व्यापार करना, विदेश जाकर स्टडीज़ करना और हायर स्टडीज़ के लिए अगर आप विदेश जाना चाहते हैं, एक्सीलेंट पोजीशन है। और मेडिसिन संबंधित कुछ छात्र हैं जो बाहर जाकर इस तरह का व्यापार करना चाहते हैं, मेडिसिन का कोई बिजनेस करना चाहते हैं, बहुत अच्छी पोजीशन है, इस तरह के कार्य किए जा सकते हैं। और मंगल केतु का योग एक तरह से इंजीनियरिंग के लिए भी बहुत अच्छा होता है और मटेरियल्स का कोई बिजनेस करना चाहते हैं वो भी आपके लिए बहुत बेनिफिशियल है। देखिए पंद्रह तारीख के बाद सूर्य आपके टेंथ हाउस में भ्रमण करेगा, उसके बाद आपके कार्य में एक स्टेबिलिटी आएगी और एक स्थिरता का समय होगा, धीरे धीरे चीज़ें बेहतर होती चली जाएगी। मगर एक ही चीज़ है कि चिंता खर्च को लेकर बनी रहेगी, बहुत ओवर स्पेंडिंग के कारण परेशान हो सकते हैं। इवन देखिए टेंथ लॉर्ड भी ट्वेल्थ हाउस में है, बिजनेस के अंदर भी कुछ खर्च ऐसे हैं जो आपको परेशान कर रहे हैं। मगर मैं आपसे यही कहूँगी जो भी खर्च हैं उनको, कुछ ऐसे खर्च हैं जो उठाने पड़ेंगे, उनके लिए कभी लोन्स मत लीजिएगा कि बहुत लोन्स की परिस्थिति आपको परेशान कर सकती है। तो हो सके वहाँ तक लोन्स को अवॉइड किया जाए तो अच्छा है। लोन आपको मिल जाएगा अगर चाहते हैं तो, कंफर्ट जोन से बाहर निकल कर मत लीजिएगा, आगे जाकर आपको परेशानी हो सकती है। तो जितना हो सके खुद के बनाए हुए नए नए खर्चों के कारण आप एक्स्ट्रा खर्च क्रिएट कर कर फिर उसके लिए लोन लें तो ये एक प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन फ्यूचर के लिए हो जाएगी, तो इस चीज़ से आप बचिएगा। बाकी बिजनेस के लिए बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ हैं। हाँ, टेंथ लॉर्ड का ट्वेल्थ में जाना, मल्टीनेशनल कंपनीज़ के अंदर अगर आप मैनेजमेंट पोजीशन पे हैं बहुत अच्छी पोजीशन है आपके लिए। मगर ट्वेल्थ हाउस में जाने के कारण कभी-कभी कार्यस्थल में असमंजस की स्थिति क्रिएट होती है, डिस्प्यूट्स होते हैं, मगर शांति से कार्य करेंगे। अभी क्या है, कॉम्प्रोमाइजिंग पोजीशन है। अभी आप एकदम से खड़े होकर किसी के सामने कुछ भी बोल देंगे तो ये आपके लिए अभी योग्य समय नहीं है। कॉम्प्रोमाइजेस कर कर धीरे धीरे खुद को स्टेबल बनाकर अगर आग-, आगे बढ़ा जाए तो फिर बहुत बेहतरीन समय आगे आपका इंतज़ार करेगा, मगर अभी शुरुआत में आपको इस प्रकार की स्थिति से बचना चाहिए। देखिए, ग्यारहवें भाव में शुक्र शनि की युति एक तरह से बहुत अच्छा कार्य करती है, क्योंकि देखिए एट्थ हाउस का लॉर्ड बनकर भाग्य के लाभ के अंदर है और सेकंड थर्ड हाउस का जो लॉर्ड होकर ग्यारहवें भाव में है। ये एक तरह से आपके लिए पराक्रम की वृत्ति लेकर आ रहा है। आपको बहुत ऐसे, क्योंकि शुक्र भी उस राहु की भी दृष्टि शुक्र पर पड़ रही है, शनि पर पड़ रही है, तो इस व्यक्ति को बहुत सारे शौकियाना खर्चे करना, एक शो ऑफ करना, प्लस कुछ ऐसे लाभ भी आपको प्राप्त हो रहे हैं जो आपका सर्कल काफ़ी बड़ा होता जा रहा है और उस सर्कल को बढ़ाने का कार्य कर रहा है। आपकी एक तरह से लोगों के बीच में आपकी इमेज को बहुत ही अच्छा बना रहा है। एक तरह से मैं ये कहूँगी कि ये जो राहु की दृष्टि आपकी शुक्र पर पड़ रही तो एक होटल बिजनेस को बहुत अच्छा बनाती है। अगर इस प्रकार का फूड बिजनेस कर रहे हैं तो उनके लिए बहुत एक्सेलेंट पोजीशन है। प्लस फैशन से संबंधित कोई कार्य है तो उनके लिए भी बहुत अच्छी परिस्थिति है। आप मटेरियल्स का कोई कार्य करते हैं तो आपको लाभ बने हुए हैं, बिजनेस के अंदर काफ़ी अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट होगी। परिस्थितियों को स्वीकार करते जाइए और आगे बढ़ते जाइए। कहीं पर कॉम्प्रोमाइजेस करने पड़े तो कर कर भी आगे बढ़िए, मगर खुद को रोक के रखना और इंस्टेबिलिटी इन डिसीजंस ये गलत रहेगा। एक डिसीजन की स्थिति लेकर आगे बढ़ते चलते जाइए, आपके लिए बेहतर स्थिति है। ट्वेल्थ हाउस में जुपिटर का जाना लग्नेश होकर और टेंथ हाउस का लॉर्ड होकर, देखिए ये एक तरह से विदेश व्यापार को काफ़ी मजबूत बना रहा है, स्थान परिवर्तन को दर्शा रहा है, कार्य के अंदर भी स्थान परिवर्तन हो रहा है, रहना हर तरह से आपको कोई भी चेंज अगर करना चाहते हैं, जॉब में चेंज करना चाहते हैं, बिजनेस के अंदर कुछ फॉरेन डीलिंग्स करना चाहते हैं, बहुत अच्छी पोजीशन है।
देखिए, कोई अगर आपको कोर्ट से संबंधित कोई केसेस के अंदर है तो अभी बहुत ज़्यादा रिएक्टिव होने से बचिएगा, बहुत शांति बनाए रखिए, धीरे धीरे परिस्थितियाँ स्थितियों में सुधार होगा, मगर अभी बहुत ज़्यादा रिएक्टिव मत होना, बहुत शांति बनाकर कार्य कीजिए तो अच्छा है। और जुपिटर की दृष्टि एक तरह से आपके सुख भाव पर है, तो असमंजस और चिंता की स्थिति तो बनी रहेगी, मगर सामने सुख भी उतना ही प्राप्त हो रहा है, बैलेंस्ड पोजीशन है। ये पूरे ही महीने की गतिविधियां मैंने आपको बता दी है। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो लाइक भी कीजिएगा और सब्सक्राइब भी कीजिएगा। एक चीज़ मैं कहूँगी, अगर आप मुझसे कंसल्टेशन लेना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने अपना ईमेल आईडी दिया हुआ है, astrologymonica@gmail.com, आप उस पर मेल कर सकते हैं, मैं आपको कांटेक्ट करूँगी। देखिए, आप पूरे महीने के एक पॉइंट जो भी मैंने बताए हैं उनको ध्यान में रखकर अपने जीवन को प्लान कीजिएगा, तो एक स्टेबिलिटी भी रहेगी और आपको पता भी रहेगा कि किस दिशा में मुझे किस तरह से रिएक्ट करना है, तो फिर आपको कोई चिंता वाली बात नहीं है। आई होप ये पूरा ही महीना आपके लिए बहुत सारे सुख सुविधाएं और खुशियां लेकर आए और हमेशा खुश रहिएगा। Thank you so much. जय श्री कृष्ण।